Expressive language development. Dear students, इससे पहले मैंने आपसे रेफरेंशियल Language Development पर बात की है। अब इस मॉड्यूल में मैं आपसे Expressive Language Development की बात करूंगा। Expressive language refers to how your child express himself or herself. Most of the most kids utilize a blend of both styles. यानी दोनों स्टाइल से वो बातचीत करते हैं, लेकिन एक्सप्रेसिव स्टाइल में जो जो बच्चे हैं वो, यानी इससे आपको पता चलता है कि आपका जो चाइल्ड है वो कितना अपने आप को एक्सप्रेस करता है और किस तरह करता है। अच्छा, इसमें जो इस कैटेगरी के बच्चे हैं वो वो अपने एडल्ट से भी इंटरेक्शन करते हैं और पीयर्स से भी इंटरेक्शन करते हैं। दूस पहली जो रेफरेंशियल Language Development के जो टाइप है उसके मुकाबले में वो जिसमें कि सिर्फ वो अपने एडल्ट से इंटरेक्शन करते हैं, पीयर से इंटरेक्शन नहीं करते। इस लैंग्वेज स्टाइल में वो दोनों से यकसा इंटरेक्शन करते हैं, एडल्ट से भी और पीयर्स से भी। और ये एक कॉमन लैंग्वेज लर्निंग स्टाइल है, यानी एक्सप्रेसिव लर्निंग लैंग्वेज। मैंने आपको बताया कि इस इस लैंग्वेज स्टाइल में बच्चे सोशल होते हैं, वो सोशल वर्ड्स के ज़रिए अपनी अपने आप को इजहार करते हैं और वो एक दूसरे से बातचीत करते हैं और इस बात का भी ख्याल नहीं रख सकते कि आया कि उनकी की जो गुफ्तगू है या उनकी जो कम्युनिकेशन है वो दूसरे को समझ आ रही है नहीं आ रही, और वो ज़्यादा सोशल होने की कोशिश करते हैं। और क्या करते हैं कि वो दो दो वर्ड्स को आपस में इनमें कंबाइन कर लेते हैं। जैसे कि उसकी मिसाल हम कहते हैं कि stop it, I want to go, या इस तरह करके वो वर्ड्स को बोलते हैं। और इस लैंग्वेज में जो बच्चे हैं वो मेजॉरिटी जो है वो अपनी अपनी जो इमोशंस के एक्सप्रेस करने के लिए लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हैं या अपनी रिक्वायरमेंट्स की एक्सप्रेस करने के लिए वो बातचीत करते हैं। जो इस स्टाइल में, एक्सप्रेसिव लैंग्वेज स्टाइल में अपने इमोशंस और अपनी रिक्वायरमेंट्स का वो इजहार करते हैं। इसमें यह होता है कि first kids utter sounds like babbles, then copy rhythm and beat speech. यानी पहले वो बैबलिंग करते हैं, फिर वो रिदम को देखते हैं या को, और फिर स्पीच उनकी। और young children with language difficulties में पुअर आई कॉन्टैक्ट कॉन्टैक्ट यानी इस तरह के जो बच्चे हैं वो पुअर आई कांटेक्ट होता है, क्योंकि उनको पूरा अपना वो लैंग्वेज चूँकि जो उनके पास उसको लैंग्वेज लर्निंग में अगर डिफ़िकल्टीज़ हो रही हैं तो इसलिए वो वो पुअर आई कांटेक्ट उनका होगा और उनको दूसरों के साथ डिफ़िकल्टीज़ हो रही हैं इंटरेक्शन करने में। तो जो एक्स एक्सप्रेसिव लैंग्वेज स्टाइल है, इसमें जो चिल्ड्रन हैं या बच्चे हैं या किड्स हैं, वो एक्सप्रेसिव होते हैं, वो एक्सप्रेस करते हैं अपने आप को और अपनी इमोशंस को और अपनी, और यहाँ तक कि वो जो जो उनकी वोकेबलरी है, तो लिमिटेड स्पोकन वोकेबलरी है, वो 50 अल्फाज से भी कम, यानी दो साल की उम्र तक उनकी जो वोकेबलरी है वो फिफ्टी वर्ड से भी कम होती है और इसी के ज़रिए वो अपनी ज़रूरियात का, वो अपनी चीज़ों का इजहार करते हैं। तो Expressive Language Development जो है, ये दूसरा स्टाइल है Language Development का, दूसरी टाइप है जिसमें बच्चे अपने आप को एक्सप्रेस करते हैं अपनी ज़रूरियात के लिए और अपने पहले वो साउंड्स अटर करते हैं और फिर रिदम की शक्ल में, और फिर उसके बाद उनकी जो स्पीच होती है भी मतलब उसकी, और फिर अगर उनको डिफ़िकल्टी पेश आए तो वो आई कांटेक्ट करना में उनको प्रॉब्लम होता है। और फिर क्या है कि दो साल की एज तक वो अपनी जो एक लिमिटेड उनकी है vocabulary that may be less than fifty words, तो उसी से वो अपनी गुफ्तगू करते हैं और बातचीत करते हैं।